Hello ladies and gentleman, I welcome you all to Gyanm. तो जो atmosphere की समझ हम लोग यहाँ पे बना रहे थे, उसी लेक्चर में हम थोड़ा आगे चलते हैं। यहाँ पे अभी तक हमने atmosphere की लेयर्स के बारे में भरपूर पढ़ाई कर ली है। अब थोड़ा आगे चल के आज Atmospheric Pressure का जो टॉपिक है उसको देखेंगे। आप देख सकते हैं ये लेयर्स के बारे में अब तक हमने पढ़ा था। अगर आपने ये लेक्चर्स नहीं अटेंड करे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक बार जाके इन लेक्चर्स को अटेंड कर लें। आपको ये सारी की सारी जितने भी लेक्चर्स हैं ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी इसी चैनल पे, वहां पे ये सारे लेक्चर आपको सीक्वेंस में मिल जाएंगे। ठीक है, तो हमने ये सारी चीजें पढ़ ली हैं, एक्सोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर। आज हमारा जो है जो टॉपिक है मेन वो कौन होगा, Atmospheric Pressure. ठीक है, तो यहाँ पे हमेशा मैं आप लोगों को सिखाता हूँ किसी भी चीज़ को पढ़ना हो, खासकर ना जब हम लोग ज्योग्राफी को पढ़ते हैं हमें साइंस का बहुत ज़्यादा नॉलेज चाहिए होता है, क्योंकि सारी टर्म्स ही इंटर रिलेटेड है। ठीक है, अच्छा, तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ Atmospheric Pressure की, तो दो यहाँ पे आपको atmosphere और pressure दो वर्ड आ रहे हैं, इनको समझना पड़ेगा। Atmosphere के आगे आई ई सॉरी आई सी लगा हुआ तो मतलब एटमॉस्फेरिक पोजीशन की बात कर रहा है, atmosphere का pressure है ये, Atmospheric Pressure. कौन सा pressure? Atmosphere का pressure. ठीक है, तो अब pressure समझ लेते हैं सबसे पहले। ठीक है, यहाँ पे हम थोड़ा सा अगर pressure को समझ लेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ठीक है, अगर मैं बात करूं किसकी, फिजिक्स की, तो फिजिक्स में कहा जाता है pressure क्या है, pressure is equal to force acting upon a area. आप में से बहुत सारे लोगों को जिनका साइंस बैकग्राउंड नहीं है, हो सकता है डर लग रहा हो ये देख के कि ये क्या कर रहे हैं, तो डरने की कोई जरूरत नहीं, एक बार आप इसको ध्यान से समझेंगे आपको अच्छे से ये चीज पता चल जाएगी। फिजिक्स में क्या कहते हैं, mathematically pressure is equal to force upon area, या फिर क्या कहते हैं, जब कोई force, मान लो एक ये बॉडी है, मान लो ये एक बॉडी है, अगर इस बॉडी पे, ठीक है, ये मैं क्या कर रहा हूं, मान लो कि मेरा हाथ है ये, ठीक है, मैं अपने हाथ से इस बॉडी को क्या कर रहा हूं, नीचे की तरफ प्रेस कर रहा हूं। तो नीचे की तरफ जब मैं इसको धकेल रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, पुश कर रहा हूं ना, तो मैं इस बॉडी पे क्या लगा रहा हूं, force लगा रहा हूं। Push and pull are two forces, क्या लगा रहा हूं इस पे मैं, force लगा रहा हूं। ठीक है, मेरा हाथ है, मेरे हाथ का क्या है, मास है, और मेरा हाथ जो है एक्सेलरेट कर रहा है, क्योंकि इस बॉडी पे मैं क्या लगा रहा हूं, धक्का लगा रहा हूं। ठीक है, तो मास जब एक्सेलरेट करता है तो क्या बनता है, force. तो ये भी मैं कह सकता हूं, या फिर मैं सीधा कह दूं कि मैं पुश कर रहा हूं इस बॉडी को, धक्का दे रहा हूं, तो मैं इस बॉडी पे क्या कर रहा हूं, force लगा रहा हूं। अब हम देखते हैं कि force क्या है, किसी बॉडी पे force होता क्या है, किसी बॉडी पे जब भी परपेंडिकुलरली 90 डिग्री के डायरेक्शन में, ठीक है, force लगाया जाए। अगर मैं ना यहां से इस डायरेक्शन में force लगा रहा होता तो इसके सरफेस के ये 90 डिग्री नहीं था, तो ये pressure नहीं होता। तो किसी भी सर-, किसी भी बॉडी के जब ऊपर 90 डिग्री से हम क्या करते हैं, उसके ऊपर force लगाते हैं, तो उसे हम लोग pressure कहते हैं। और ये वाला जो हमारे पास इक्वेशन है, ये क्या बताता है कि भैया जितना ज्यादा 90 डिग्री पे यूं नीचे की तरफ पुश करेंगे हम किसी चीज को, उतना ही ज्यादा उसके ऊपर pressure है। अच्छा, pressure एक और चीज पे डिपेंड करता है, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है। अब जो मेरा ये ज-, जो चीज है ना, मैं जिससे force लगा रहा हूं, ठीक है, नीचे वाली बॉडी पे, ठीक है, अब दोनों चीजों के बीच में जो आपस में कॉन्टैक्ट है ना, ठीक है, वो कॉन्टैक्ट का एरिया जितना बड़ा होगा ना, force हम देखते हैं कि उतना ही बढ़ जाएगा और pressure उतना ही कम हो जाएगा। लेकिन अगर ये एरिया छोटा हो जाएगा तो pressure बढ़ जाएगा। एग्जाम्पल, अगर मैं ये मान लीजिए जो चीज है ये एक चद्दर है, या फिर मान लीजिए एक थर्माकोल का, ठीक है, टुकड़ा है, मैं यूं यूं प-, pressure लगाऊंगा, force लगाऊंगा तो शायद नहीं टुक-, टूटेगा। लेकिन सेम force ना मैं एक सुई के साथ लगाऊंगा इसके ऊपर, तो सुई इसके आर पार चली जाएगी। क्यों? सुई का जो एरिया ऑफ कंटेक्ट है इस नीचे वाले ऑब्जेक्ट के साथ वो क्या है, कम है। अगर मैं गोली मारूंगा एक किसी जगह में और जितनी force के साथ गोली गई है उतनी ही force के साथ हथौड़ा मारूंगा उस सेम जगह पे, तो गोली जो है आर पार हो जाएगी, हथौड़ा शायद आर पार ना हो। क्योंकि हथौड़े को अगर हम देखें तो हथौड़े का जो सरफेस एरिया जो कॉन्टैक्ट में आएगा किसी बॉडी के वो ज़्यादा है, ठीक है। तो ये हमने pressure के बारे में देखा। तो हम देखते हैं Atmospheric Pressure क्या हो गया, मतलब atmosphere का pressure. अब atmosphere कैसे pressure लगाएगा, आप यहाँ पे फोटो में भी देख सकते हैं भैया atmosphere नीचे दबा रहा है। अब देखते हैं तो जो atmosphere है ना, atmosphere में है बहुत सारी क्या है, गैसेस, बहुत सारी गैसेस हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये बहुत सारी गैसेस हैं, ठीक है। अब गैस का ना, ये बात आप कभी भी जिंदगी में मत सोच लेना कि गैस का भार नहीं होता है। आपने एलपीजी का सिलेंडर जरूर देखा होगा, जब वो खाली होता है ना सिलेंडर तो हल्का होता है, जब उसमें गैस भर देते हैं ना तो वो भारी हो जाता है, मतलब गैस का भार ऐड ऑन हो गया। हर किसी गैस का एक भार होता है। तो ये जितनी भी गैसेस है ना atmosphere में, गैसेस का मिक्सचर है, तो मतलब गैसेस के मिक्सचर को क्या कहते हैं हम लोग, मिक्सचर ऑफ गैसेस को हम क्या कहते हैं, मिक्सचर ऑफ गैसेस को क्या कहते हैं, एयर। तो मतलब एयर है, हैवी होती है, एयर का भार होता है, ठीक है। अब ना सिलेंडर के अंदर तो थोड़ी सी गैस होती है, atmosphere में तो बहुत ज़्यादा गैस है, ठीक है। तो वो इतनी ज़्यादा गैस मतलब उसका भार भी बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। तो मतलब इतनी एयर का क्या है, एयर का क्या है, एयर विल हैव मास, ठीक है। एयर का क्या है, मास है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि धरती के इर्द गिर्द जितनी भी एयर है, इस सारी की सारी एयर का क्या है, मास है, ठीक है। अब ये जितना भी हमारे पास देखो, ये जितने भी अब एयर, अगर एयर को कलेक्टिवली देखें ना हम लोग, तो हम कह सकते हैं एयर मास, एयर का भार। अब हमने बचपन में ग्रेविटी में एक चीज पढ़ी थी कि दो चीजें जिनका मास होता है वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करती है और दोनों एक दूसरे पे एक force ऑफ अट्रैक्शन लगाती है। उस force ऑफ अट्रैक्शन को ग्रेविटी कहते हैं, ग्रेविटेशनल force कहते हैं। और धरती के केस में देखो, जब हम किसी और चीज की बात करते हैं तो ग्रेविटेशनल force कहते हैं, धरती के केस में धरती के ग्रेविटेशनल force को हम ग्रेविटी कहते हैं ना, गुरुत्वाकर्षण। तो इन शॉर्ट एक और इससे स्टेटमेंट निकलती है कि कोई भी चीज जिसका मास होगा ना, धरती उसको नीचे की तरफ खींचेगी, हमें पता ही है, अपने सेंटर की तरफ नीचे की तरफ खींचने की कोशिश करेगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जितना भी हमारे पास जितनी भी गैसेस है ना, इन गैसेस को क्या कर रही है, अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रही है। कौन कोशिश कर रही है? धरती, ठीक है। ग्रेविटी की वजह से इस सारे के सारे जितनी भी गैस है ना, इसको नीचे की तरफ यूँ खींचने की कोशिश कर रही है, ठीक है, नीचे की तरफ। तो जब हम देखते हैं ये गैस नीचे की तरफ आ रही है ना, यहाँ ध्यान देंगे, जब यहाँ पे जो गैस है ना, ये मान लो यहाँ पे गैस है, ये जब नीचे की तरफ आ रही है ना तो इसका मास है, और ये नीचे की तरफ आ रही है तो इसकी स्पीड क्या हो रही है, acceleration due to gravity, there is a something, क्या कहते हैं उसका मतलब क्या होता है कि ग्रेविटी किसी चीज को नीचे की तरफ जब खींचती है ना, तो मान लो कि यहाँ पे रुकी हुई थी, अब ग्रेविटी ने इसको नीचे खींचना शुरू करा तो इसकी पहले स्पीड अलग थी, जैसे ही इसको ग्रेविटी खींचने लगेगी इसकी स्पीड बढ़ जाएगी, और ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, मतलब 9.8 मीटर पर सेकंड की स्पीड से हर सेकंड क्या करेगी नीचे, या फिर अब देखो इसको क्या कहेंगे हम लोग, ध्यान में देखते हैं यहाँ पे, acceleration due to gravity is equal to 9.8 metre per second square. इसका मतलब क्या है कि जैसे ही गैस नीचे आ रही है हर सेकंड उसकी स्पीड 9.8 मीटर पर सेकंड बढ़ जा रही है, ठीक है। तो मतलब किसी भी चीज की स्पीड बढ़ना, इस चीज को क्या कहते हैं, एक्सेलरेशन। एक गाड़ी है वो खड़ी है, जब उस पर एक पैडल पे पैर रखा ना वो चलने लगी, पहले उसकी स्पीड जीरो थी, जब वो चलने लग पड़ी उसकी स्पीड मान लो 10 हो गई, 20 हो गई, कुछ हो गई, तो जीरो से जब स्पीड कुछ हो गई तो स्पीड में बदलाव आया ना, तो हम क्या कहते हैं, क्या हो गई गाड़ी, एक्सेलरेट हो गई। और जिस पैडल पे पैर रखा था इसीलिए तो उसको एक्सेलरेटर कहते हैं, है ना। तो हम देखते हैं क्या कह रहे हैं हम लोग, गाड़ी क्या हो गई, एक्सेलरेट हो गई, ठीक है। तो हम देखते हैं ये धरती की ग्रेविटी की वजह से धरती इसको नीचे खींच रही है, इस वजह से ये मास भी क्या करेगा, एक्सेलरेट करेगा। और जब कोई मास एक्सेलरेट करता है तो वो क्या प्रोड्यूस करता है, force, न्यूटन का सेकंड लॉ है, ठीक है। और भाई साहब ये जो force है ये सीधा force किस पे लगाएगा, धरती के सरफेस पे 90 डिग्री। धरती की सरफेस पे कोई भी चीज होगी उस पे क्या लगाएगा, ये force कैसा लगेगा, 90 डिग्री। और force that is acting at right angle is nothing more than pressure.
तो भाई धरती के सरफेस पे जितनी भी चीजें हैं ना, उन सारी चीजों पे pressure फील होगा। किसकी वजह से? एयर की वजह से या फिर atmosphere की वजह से। और atmosphere की वजह से जो pressure फील हो रहा है ना, उसको हम क्या कह देंगे? Atmospheric Pressure. क्या कह देंगे उसको? Atmospheric Pressure. ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। इसके बारे में डिटेल में देखते हैं क्या कहते हैं। The air in the atmosphere is made up of number of gases and they have mass. ठीक है, these gases press down the earth surface exerting a force that we call atmospheric pressure. इसी चीज को मैंने सिंप्लीफाई करके और डिटेल में आपको समझा दिया। दूसरी चीज, it is measured by barometer. याद रखना, मेजर्ड मुझे छोड़ो, जो यूनिट्स हैं एटमॉस्फेरिक के, that are bar, that are bar. One bar का मतलब क्या होता है? हम देखते हैं एवरेज टेम्परेचर की कंडीशन में इक्वेटर के पास सी लेवल पे जो atmospheric pressure होता है उसको हम कहते हैं it is equal to one bar. And bars are unit for what? Bar unit होते हैं Atmospheric Pressure के। किसके यूनिट होते हैं बार? Atmospheric Pressure के। जो pressure है ना उसके खुद के यूनिट पास्कल होते हैं, ठीक है। लेकिन Atmospheric Pressure अलग है आम pressure से। Pressure किसी और चीज, देखो लिक्विड का भी pressure हो सकता है, किसी गैस का भी pressure हो सकता है, टायर के अंदर हवा भरते हैं ना उसका भी pressure होता है, लेकिन उसको बार में मेजर नहीं करते हैं, पास्कल में मेजर करते हैं, ठीक है। ये भैया बार में किसको मेजर करेंगे? Atmospheric Pressure को, ठीक है। और जिस चीज से, जैसे हम लोग स्केल लेते हैं ना, तो हाई, जैसे मान लेते हैं लेंथ है, लेंथ को, लेंथ के यूनिट्स क्या है? मीटर्स। लेकिन उसको मापने के लिए क्या लेते हैं? स्केल लेते हैं ना। वैसे ही Atmospheric Pressure के यूनिट्स क्या है? बार। लेकिन मापने के लिए क्या लेंगे हम लोग? मापने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट लेंगे मेजरमेंट के लिए, उसको क्या कहेंगे? बैरोमीटर। क्या कहेंगे? बैरोमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे ना जैसे मीटर में हाइट को मापते हैं ना, और कई बार हम लोग क्या करते हैं, जो छोटी हाइट होती है उसको मापने के लिए सेंटीमीटर का भी इस्तेमाल करते हैं, मिलीमीटर का भी इस्तेमाल करते हैं। वैसे ना कई बार मिली बार, मिली का मतलब क्या होता है? मिली माइक्रो आपने सुना ही होगा, मिली माइक्रो, ठीक है। मिली का मतलब होता है ten is to power minus three, micro का मतलब क्या होता है? Ten is to power minus six, ठीक है। तो इसका ये मतलब होता है एक बटा हजार बार, मतलब बार का हजारवां हिस्सा, ठीक है। तो मिली बार का भी इस्तेमाल करते हैं हम लोग Atmospheric Pressure को मेजर करने के लिए। एक चीज ये करते हैं हम लोग, ठीक है, बार से भी करते हैं। Atmospheric Pressure क्या होता है ये भी बता दिए है ना, और किस में यूनिट्स क्या है ये भी बता दिए, बैरोमीटर, ठीक है, ये भी मैंने आपको यहाँ पे बैरोमीटर का भी, जस्ट गिव मी सेकंड, यहाँ पे हमने बैरोमीटर का भी देख लिया। अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे देख भी सकते हो, ये जो ये जो आप फोटो लगाई है ना मैंने, ये फोटो है बैरोमीटर की, ऐसा होता है बैरोमीटर। अब यहाँ पे ना एक कॉलम होता है, इसमें ना मरकरी डाल के रखी होती है और इसके ऊपर ना एक कैपिलरी ट्यूब यूं उल्टी करके रखी होती है, ठीक है। अब जैसे ही हम देखते हैं कि अब ये खुला होता है तो इसके ऊपर ना क्या करेगी, एयर pressure डालेगी, और एयर के pressure डालने की वजह से ना there is something we call it surface tension. अब ये मरकरी ना रूम टेम्परेचर पे अगर मैं बात करूं तो एक ऐसा मेटल है जो लिक्विड होता है, तो मरकरी में हर एक लिक्विड में सरफेस टेंशन होती है, मरकरी में भी होगी और मरकरी इस कैपिलरी ट्यूब में उठेगी कुछ लेवल तक, ठीक है। और जब सी लेवल पे देखेंगे ना तो सी लेवल पे हम देखते हैं इतनी इतनी उठ गई, तो हमने कहा कि ये क्या है, वन बार Atmospheric Pressure है। लेकिन जब ऊपर नीचे दाएं बाएं गए तो Atmospheric Pressure चेंज हो जाता है, कैसे होता है ये भी देखेंगे। तो हमारे पास रीडिंग आ गई कि भैया वन बार क्या होता है, ठीक है, और एटमॉस ये कैसा दिखता है बैरोमीटर, मैंने आपको बता दिया। अब अगले पॉइंट की तरफ जाते हैं। कहता था एयर pressure और atmospheric pressure gets lesser than, ठीक है, gets lesser than higher we go. इसका मतलब क्या है कि मान लो ये आप यहां पे देखते हैं, ध्यान देना, ये है हमारी प्यारी धरती का सरफेस, ठीक है, this is what surface of earth, and let us suppose there is a person standing here. अब let us suppose इसके ऊपर इतना सारा atmosphere है, तो अब इतने सारे इसके सर के ऊपर इतनी सारी गैस है और इतनी सारी गैस इसको नीचे की तरफ force लगा रही है, दबा रही है। तो जितनी ज्यादा गैस होगी उतना ही ज्यादा मास होगा उनका, जितना ज्यादा मास होगा उतना ही ज्यादा वो force लगाएगी, जितना ज्यादा force होगा उतना ही ज्यादा pressure होगा, याद रखना। अब हम देखते हैं एक आदमी मान लो कि यहां पे एक पहाड़ है, इस पहाड़ पे खड़ा है, ये इधर खड़ा है इस पहाड़ी पे। अब इस आदमी के सर के ऊपर, क्योंकि हम देखते हैं कि पहाड़ भी जमीन के सरफेस के ऊपर है ना, तो ऑलरेडी इतनी इतनी गैस तो नीचे हो गई है ना, तो इस आदमी के ऊपर सिर्फ इतनी कर क्या है, गैस है, और इतनी गैस का मास भी क्या होगा, इसका मैं मास एम मान लेता हूं। तो हमें पता है कि जो पहाड़ के ऊपर आदमी है ना, उसके ऊपर जो गैस है ना, उसका मास क्या होगा, नीचे वाले आदमी जो खड़ा है उसके सर पे जो गैस है उसके मास से कम होगा। तो इसके सर पे force भी क्या लगेगी, कम लगेगी, और इसके सर के ऊपर pressure भी क्या लगेगा, कम लगेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि जैसे ही हम लोग अल्टीट्यूड में ऊपर जाते हैं, as we move upward in altitude, pressure decreases. Pressure क्या करता है? डिक्रीज करता है। जैसे ही हम अल्टीट्यूड में ऊपर जाते हैं pressure क्या करता है? डिक्रीज करता है। ठीक है, पहाड़ों में जाओगे तो pressure, atmospheric pressure कम होगा, और प्लेन्स में होंगे, सी लेवल पे होंगे तो Atmospheric Pressure ज्यादा होगा। याद रखना, मैं इसको एक बार तुम्हें लिखा भी देता हूं, ठीक है, कि हायर एल्टीट्यूड्स, कंफ्यूज नहीं करना इसमें, ठीक है, हायर अल्टीट्यूड का मतलब क्या है? लेस Atmospheric Pressure, ठीक है, लेस Atmospheric Pressure, ठीक है, समझे कि नहीं? अच्छा, अब हम बात करते हैं, ठीक है, एक और चीज की जिसकी वजह से Atmospheric Pressure में फर्क पड़ता है। ये भी आपने स्टेटमेंट एक और लिख लेनी है कि जो पोल्स है ना, याद रखना, एट पोल्स। अब पोल्स का मतलब क्या है? ये धरती है ना हमारी, इसमें एक नॉर्थ पोल है और एक क्या है, साउथ पोल है। अब नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ एक इमेजिनरी लाइन जाती है जो धरती को आधा आधा काटती है। इसी लाइन के इर्द गिर्द धरती घूमती रहती है, ठीक है। और हम देखते हैं कि अब हम देखते हैं इसके 90 डिग्री पे एक लाइन आती है जो धरती को आधा आधा काटती है। बेसिकली ये लाइन नहीं होती, एक सर्कल ही होता है, लेकिन हम यहाँ पे लाइन कह दे रहे हैं, इस पे टू डायमेंशन में देख रहे हैं। तो ये जो लाइन इसको क्या कहते हैं? इक्वेटर, ठीक है। और ये, ये दोनों नॉर्थ और साउथ क्या है? ये पोल है, ठीक है, नॉर्थ और साउथ पोल। तो एट पोल्स याद रखना Atmospheric Pressure is higher than equators. याद रखना स्टेटमेंट, ठीक है। इक्वेटर जो है उसके कंपैरिजन में पोल में Atmospheric Pressure क्या होता है? ज्यादा होता है, ठीक है। Atmospheric Pressure जो ये देख सकते हो, ठीक है, कि पोल्स पे क्या है, pressure क्या है, ज्यादा है, कहां से? इक्वेटर से। ये क्यों होता है इसको भी समझेंगे हम लोग। ये जो पोल्स है ना, पोल्स में Atmospheric Pressure ज्यादा होगा इक्वेटर से। ऐसा क्यों है? क्योंकि धरती का सबसे ज्यादा गर्म इलाका कौन सा होता है? इक्वेटर वाला इलाका, ठीक है। तो जब यहाँ पे ये गर्म क्यों है, क्योंकि यहाँ पे पड़ती है सबसे ज्यादा धूप। जब यहाँ पे पड़ेगी सबसे ज्यादा धूप तो ये क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा गर्म। और यहाँ पे जो गैसेस होंगी वो गर्मी की वजह से फैल जाएंगी, एक्सपैंड कर जाएंगी। तो जब वो फैल जाएंगी ना तो उनकी डेंसिटी कम हो जाएगी। तो हम देखते हैं कि वो बहुत ज्यादा डेंस नहीं होगी। कह सकते हैं कि जब गर्म हवाएं होती है वो हल्की होती है, वो बहुत ज्यादा वजनदार नहीं होती है, ठीक है। और दूसरी तरफ यहां कह सकते हैं कि यहां पे जो गैसेस है ना वो यहाँ पे पोल्स पे तुम जाओगे, नॉर्थ पोल साउथ पे तो बर्फ पड़ी रहती है अंटार्कटिका में, या फिर आर्कटिक सर्कल में चले जाओगे, साइबेरिया में, कनाडा के पास ऊपर वाले हिस्से में चले जाओगे, अलास्का में चले जाओगे, तो इन इलाकों में क्या है, कोल्ड है, मतलब क्या है, ठंड है। अब इन इलाकों में ठंड होने की वजह से क्या होगा, इस चीज को देखते हैं। हवा ठंडी हो जाएगी और ठंडी हवा भारी होती है और वो नीचे बैठने लगेगी, ठीक है। अब देखो जब हवा नीचे बैठने लगेगी मतलब और ज्यादा नीचे आएगी, तो नीचे आती हवा क्या करेगी, सरफेस पे ज्यादा दबाव बनाएगी, तो Atmospheric Pressure ज्यादा हो जाएगा। यहां पे हल्की हो जाती हवा और ऊपर उठने लगती है, हालांकि वो नीचे की तरफ तो आ रही है, ठीक है, किसकी तरफ, ग्रेविटी नीचे को तो खींच रही है उसको, लेकिन यहाँ पे इस हवा को ज्यादा बेहतर तरीके से ग्रेविटी नीचे खींच रही है। पहली बात यहाँ पे हम देखते हैं पोल्स पे दो चीजें, एक तो पोल्स पे ग्रेविटी भी ज्यादा है, दूसरी चीज पोल्स पे ठंड भी ज्यादा है, ठंड की वजह से डेंस भी ज्यादा है गैसेस, इस वजह से पोल्स पे Atmospheric Pressure जो होता है वो ज्यादा होता है। कहां से, अगर मैं कंपैरिजन करूं इससे, इक्वेटर से। अब ना जरूरी नहीं है कि हर जगह का हम लोग प्रेडिक्ट कर सके, अलग-अलग जगहों की ना अलग कंडीशन होती है। जैसे कुछ जगहें गर्म होती हैं, कुछ जगहों का टेम्परेचर ठंडा होता है, तो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है pressure, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वाली इमेज में कि मान लो कि सीधे सूरज की किरणें पड़ रही है ना, तो हम देखते हैं इससे क्या होगा, सीधे सूरज की किरणें नी-, गिर रही हैं तो हवा ठंडी हो जाएगी, ठीक है, और ऊपर उठने लगेगी। तो हम देखते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा, लो Atmospheric Pressure होगा किसके कंपैरिजन में, जब सूरज से डायरेक्ट हम देखते हैं नीचे तक नहीं ना पहुंच पा रही है हवा, ठीक है। ये इन्होंने उल्टा बनाया, हालांकि इसको तुम लोग ध्यान देना कि जब सूरज में सूरज की किरणें नहीं पहुंच पाएंगी तो रिलेटिवली हवा क्या हो जाएगी, ठंडी, और ठंडी हवा नीचे बैठने लगती है।
और जब नीचे बैठने लगेगी तो वो क्या करती है, Atmospheric Pressure को बढ़ा देती। ठीक है, तो ये कुछ हमने Atmospheric Pressure से जुड़ी हुई चीज़ें देखी। I hope आप लोगों को चीज़ें समझ आई होंगी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर ये समझ आ गया तो आगे ग्लोबल विंड्स और बाकी जितने भी फिनोमिनाज हैं, जैसे अभी आपने देखा होगा मीचोंग तूफान आ रहा है, ऐसे साइक्लोन, ये सब चीज़ें समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो Atmospheric Pressure बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। इसी के साथ लेते हैं अलविदा, मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए हैव अ गुड टाइम।